स्मोक क्लाउड बोईंग 747 नाम की यह हवाई जहाज लंडन से लेकर न्यूजिलेंड तक के सफर के लिए जा रही थी जिन में प्लेन को तीन स्टॉप से होकर गुजरना था भारत, मलेशिया और आस्ट्रेलिया मलेशिया से टेक ओफ करने के बाद लोगों को यह मालूम पढ़ने लगा कि जरूर ही कुछ ना कुछ भयंकर तो होने वाला है क्योंकि प्लेन के अंदर लगा तार धुमा दिखाई दे रहा था और प्लेन के इंजन भी ठीक से काम नहीं कर रहे थे प्लेन के सामने एक अजीब सी चमक दिखाई दे रही थी ऐसा तभी होता है जब प्लेन किसी तुफान से टकरा जाए लेकिन वहाँ पर दूर दूर तक किसी भी तुफान के होने का कोई भी दृश्य दिखाई नहीं दे रहा था धीरे धीरे प्लेन के चारों इंजन में आग लगना शुरू हो गई ऐसी विकट परिस्थिती में पाइलेट ने वापस लोटने का फैसला किया बहुत ही डरे और सहमे हुए पैसेंजर्स को एक अच्छी खबर यह मिली कि प्लेन का एक इंजन अभी भी काम कर रहा है और धीरे धीरे बाकी के तीन इंजन भी काम करना शुरू हो रहे है आखिर में यह प्लेन इंडोनेशिया में लैंड हो गया बाद में जाच करने पर पता चला कि ज्वाला मुखी में हुए विस्फोर्ट के कारड एक अजीब सी चमक दिखाई दी और जो राख हवा में फैल गई थी उसी के कारड प्लेन के अंदर धुआ दिखाई दे रहा थ आखिए